लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें मनों के रंग उड़ाएचो उल्जनों को सुल्चाएचो राजा रैंचो राजा रैंचो राजा रैंचो देखिये तो इनके नए ढंग लाए जहां में नए रंग मस्तियों में जून के मंसिलों को जून के चले जमाना इनके संग राजा रैंचो राजा रैंचो किसी ने ठीक ही कहा है जो लोग अपनी जंदेगी दूसरों की सेवा में लगाकर खुद को भूल जाते हैं उन्हें भगवान सब कुछ देता देखना बाच करोड रुपए की प्रपर्टी मिलने वाली या है कैसे अरे नाना जी के प्रपर्टी की जिम्मेदारी शीला मौसी की है ना लौन शीला मौसी की जो हर नए साल में हमें काज भीजती है और आमों के मौसम में अपने वकीचे के रसीले मीठे मीठे आम हमारे लिए भीजती है रहा हní भीज़िय रेंचोैन शीला मौसी की तरहिक नाना जी कोई बेटा तो ने वे तो सिर्फ दो बेटियां और करोडों रुपए की जायदाद की है अब उस्मेंसे आधी याने की पांच परोर रुपए की जादाद मिल रही है तेरे राजा को और पांच करोड़ रुपए की जाइदात मिल रिये मेरे का जिराविनाश को अब हमारा बर्सों का समना पूरा हो जाएगा हम अपना डिटेक्शन स्कूल खुलेंगे जिसमें सिर्फ चासूसी की पढ़ाई होगी हम लोगों को बता सकेंगे के डिटेक्शन क्या है चासूसी का मह अगर एक जासूस चाहे तो अपने देश की हार को जीत में बदल सकता है और दूसरे मुल्की जीत को हार में है न दोस्त है खेर फिलाल दो हमें जाना है राजनगर और मिलना है शीला मौसी से लेने हैं उनसे काज़ाद और लगा देना है अपनी प्रपर्टी पर एक प्रपर्टी बिलोंग्स टू राजा एंड रेंचो फार्टर अब अवीनाश वाकिल साव मेश्यत बना के दी है जिसमे दस करोड की उस मिलकेत का आधा मालिक तुम्हे और आधा मालिक राजा को बना गया है बहुत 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 शुक्रिया आपका शीला मौसी बहुत बह अरे इसमे शुक्रिया के क्या बात है आखिर कानून में प्रॉपर्ट एक ना एक दिन तुम्हें और राजा कोई मिलनी थी अरह शीला मौसी राजा भाहिया का बारे उसका फोन आया था आजो किसी भी वक्ता सकता है बहुत अच्छा कई साल हो गया राजा भाहिया से मिले अच्छा कोई आज वे इस में शीला मैडम शीला मैडम रमिश्टू फिर क्यों आई हो मैं अब को एक बार फिर से समझाने आया हो कि आपके पीछे आपकी स्कुरों की संपति को मैंने बरसूं अपनी जान से भी ज्यादा समाल करका है अब ज्दाने ही तो मुझे कम से कम दस अच्छी तरह से और कोई जानता है हर साल लाखों का नुपसान इसके जड़ में जाता था तुम्हारी ना चलो निकलो यहां से तुने कुछ नहीं मिले वाला चीक है जाता हूं लेकिन एक बात गार से सुनीजे के इसका अंजाम अच्छा नहीं होगा कि देखा अबिनाश मुझे धंकी देकर गया है मुझे शीला मौसी ऐससे तुच्छे मैनेजरों के धंकी में अगर मालिक आते रहे तो फिर दुनिया चल चुकी चोड़ियों ना में अधर आए बास शीला मैडम आप भी कमाल है कमाल हाँ आपने उस बदमाश रमेश को दो टुक जवाब दे कर बहुत अच्छा किया हाँ शीला मैडम आपको मेरी वफादारी पे तो पूरा यकील है है ना मैडम कब से कब मुझे तो इस प्रॉपर्टी में दस तक का हिस्सा तो बिल जाएगा ना तुम और रमेश तुम दोनों एक ही थेली के चट्टे बट्टे हो इस प्रॉपर्टी के मैनेजर बनकर तुम दोनों ने अच्छी लुटमार मचाई है निपल जाओ यहां से तुम्हें कोई हिस्सा भी सा नहीं मिलने बाला शीला मैडम अभी अभी रमेश में जो आप से कहा कि इसका अंजाम अच्छा नहीं होगा मैं इसे दो कदम आगे पुछ और बोलूँ है इसका अंजाम बहुत प्राफ़ा मुझे तुम मुझे दान की दिया रहा हो हां मैनेजर बनकर चोरी करने वाले तुम लोगों की यह उ रजा भी है वो तुम लोगों को अच्छी सबक सिकाएगा एक बार उसे यहां आने तो दो गेड़ फोमिया ज़्राए मात ज़्या रहा हो इप जया रहा हो का मासिर राजा राजा यह वोई जगह है जहाविनाश का खून हुआ था अरे यह क्या अविनाश की लाश का हुए जो यह पर चोड़ कर गए थी अविनाश की लाश कैसे जा सकती है मौसीर मुझे बताओ अविनाश का जब कतल हुआ था उसक्त आप कहां थी मैं मैं किचन में थी लेकिन एक लड़की की चिक सुनकर में भाग कर बाहर आ गए थी फिर तो आपने कातिल को जरूर देखा होगा आप पैचांतियों से नहीं नहीं वो भाग कर जा रहा था उसकी मेरे राजा यह वो ही लड़की है जिसने अविनाश के कातिल को देखा था नहीं यह सब जूट है ना मैंने किसी का खून होते हुए देखा है और नहीं किसी कातिल को बल्कि मैं तो आपको यह बताने आई हूँ कि मैंने कुछ लोगों को अभी अभी यहां से एक लाश ले जाते मुझे मैं भी आता हूँ चलो आई राजा जी एक मिनक मैं मैं हटाता हूँ रुकिये बहुत काते हैं यही यही वो जगह है यही वो लोग लाश लेकर आये थी यहां और हुआ यहां कहीं उन्होंने लाश रखिती आम्शा यहां यहां करता है लेकिन यह तो कोई भी लाश में दने आरे हैं अभी तो यहां कोई लाश नहीं दरारे हैं लेकिन आप नज़र आएगी अधा रियों चैना तुम ट्रेंत को अब दस करोड की सारी प्रवपटी का मालिक कोई और नहीं है, कोई और अब भड़ी अजीब लड़की है, अरे मुझ पर बिला बजा गोलियां चला दी, आगर मैं मर गया होता तो मनुष्य, तुम हमारे साथ चलो, साथ चलो, कौन भाई तुम मैं तुम्हें नहीं जानता, क्या चाते हो तुम, मैं यम्दूत हूँ, हाँ, यम्दूत, मैं तुम्हें लेके यम्राज के पास जा रहा हूँ, बहुत अच्छे, यम्राज के पास, मैं तुम्हारी बात नहीं सम समझ में नहीं आएगा मुश्य नहीं आएगा क्योंकि तुम इस वyllक्त अपनेशनी में नहीं हो तुम मर छूके हो वा मैं मर चूका हूँ अरे माशचा इधर देखें किया मैं आपके सामने खड़ा ओ जीता जाकता छे फुट का इंसान वन पीस तुम जो हमारे सामने खड़े हो वो तुम नहीं हो तुम्हारा शरीर नहीं है बल्कि तुम्हारी आत्मा है जी ठीक है मैं समझ गया यह कहानी क्या है यह सारी साज़ेश उस शीला मौसी की रची हुई पहले तो उसने खुदी अविनाश का कतल करवा डाला फिर ये जूटी मनगरंद कहानी गड़के उस चित्रा को मेरे पीछे भेज़ दिया गोलियां चलवाने के लिए मैं बच गया तो ये सारा नाटक रज़ दिया मुझे पागल बनाने के लिए मनश्य तुम उस महिला की गोली खाके बच नहीं पाए और तुम मर गये हो अच्छा ठीक है मैं तुम्हारी बात मान लेता हूं कि मैं मर गया हूं मैं शरीर नहीं हूं मैं आत्मा हूं तो महाश्य अगर मैं आत्मा हूं तो फिर मेरा शरीर कहा है वो रहा तुम्हारा शरीर मनुष्य अब तो तुम्हें यकीन आया अब चलो हमारे साथ यम्राज के पास वही तुम्हारा हिसाब किताब होगा आव मेरे साथ आव मनुष्य महाराज की जय हो जय हो जय हो जय हो जय हो दूद बड़ी जल्दी आ गए महाराज जान जल्दी मिल गई तो जल्दी आ गया जिसकी जान लेने भेजा था उसी की जान लेकर आये हो ना कि पिछली बार की तरह किसी दूसरे की जान लेकर आ गए ये मराची मुझे तो लगता है कि ये किसी दूसरे की जगा मुझे ले आया है जित्रगुप जी माराज ज़रा देखो तो साही कहीं ये फिर से गलत आख्मा तो लेकर नहीं आ गया जी माराज आत्मा तो गलत ही लाया माराज ये मराज जी मुझे तो ऐसा ही लगता है कि ये किसी दूसरे की जगा मुझे ले आया यहां जित्र लोग की आत्मा तुम चुप रहो महराज मैंने इस बार कोई गलती नहीं की है बहुत अच्छे क्या नाम है इसका नाम बोलो मनिश्य राजा ये क्या हो रहा है महराज तुम फिर गलत आक्मा लेकर आगे हमेशा की दला वही वही तो मैं भी कह रहा हूं ये मराज जी वरना मैं इतनी काम उमर में कैसे मर जाओंगा सोची तरह अब मेरा क्या होगा कूछ ना कुछ अवस्य होगा अच्छा अपना पूरा नाम बताओ मेरा नाम तो राजा है राजा कहते हैं हाह धरती पर लोग मुझे राजा रेंचो के जानते हैं राजा राजा रंचो हम भारत के तसिद्ध जासुस राजा तो नहीं हो हम वहीं तुख मैं राजा लेकिन आप कैसे जानते राजा रेंचो को कि अप्राज्यों को पकड़ कर तुम भासी की सजा दिलवाते हो उनकी जान लेने को नाता था अच्छा अच्छा मतलब उनकी आत्मा को लिवाने के लिए आप ही जाते थे अप्राइब तो वाट आप प्लेजन सर्प्राइज क्या कमाल की मुलाखात हो यह युद्धा जी अंदा या गरम महाराजा को सब लेने के लिए में यहां रुक गया तो पतानी फुर्थ्वी पर लोग मेरे शरीर का क्या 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 कर डालेंगे आप तो बस मुझे रैंचो के होते हुए तुम्हारे शरीर को को हाथ नहीं लगा सकता यह आपका कहना बिल्कुल ठीक है अमर महाराज मनिश्य चलो मेरे साथ चलो ओके यम्राज जी दाइनाइस मीटिंग यू नहीं जाने दीजिए फेर कभी भेट होगी जाने चलो अरे यार यार यम्दूद भाई ज़ल्दी चलो ना प्लीज पाई तो अंडेस्टेंड माई प्रॉब्लम मैं बहुत थक्या हूं थो होके तुम्हें आराम करने की सूज रही एक मेरे पासी तरह उठो उठो देखो एक बार मेरी आत्म मेरे शरीर से मिल जाए ना फिर चाहे जितनी देर सो जाना कौन रोकता है तुम्हें देखो मैं एक लाद घंटा मीन कर लेता हूं तब तक तुम अपने पड़े हुए मिर् ठीक है मनुष्य आओ मेरे साथ कर बार मेरे साथ